नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा करता हूँ आप सब बहुत ही बढ़ियास होंगे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको hearing loss, deepness यानि बहरेपन की जनकारी दूंगा और इसके काजेज, symptom और सबसे last में इसकी best homopathy medicine भी बताऊंगा दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिस हैं कि प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर किजिएगा बेल आइकन भी दबाईएगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जान लेते हैं hearing loss यानि deepness बारापन क्या होता है सुनने की छमता कम होना या फिर पूरी तर से खतम होने की इस्थिती को hearing loss, deepness, बारापन करते हैं दोस्तों अब चलते हैं इसके काजेज की तरफ कौन-कौन से कादर होते हैं deepness के, hearing loss के दोस्तों सबसे पहला कादर है सर्दी लगना अगर आपको बहुत जादा सर्दी लग गई है तो आपको भारे पान की समस्या हो सकती है अगला कादर है दोस्तों कानों में किसी चीज की बहुत तेज आवाज पढ़ने के कादर आपको सुनने की छमता कम हो गई हो अगला कादर है दोस्तों सीन में चोट लगना अगला कादर है दोस्तों कान पकना कान में मैल जमा हो जाना अगला कादर है दोस्तों किसी लंबी विम्यारी के काड़ आपको hearing loss की समासिया हो सकती है और सबसे last काड़ है दोस्तो age अगर आप 60 प्लस हो गए हैं तो आपको धीरे धीरे hearing loss की समासिया सुरू हो सकती है दोस्तो यह थे कुछ काड़ hearing loss बारेपन की दोस्तो अब चलते हैं इसके sign and symptom मतलब लच्षड की तरफ दोस्तो सबसे पहला लच्षड है लोगों की बात को समझने में कर्चिनाई होना दूसरा लच्षड है दोस्तो बाते सुनाई देना लेकिन समझने में परिशानी होना अगला लच्षड है दोस्तो अचानक कोछ सुनाई ना देना दोस्तो यह थे इसके लच्षड अब चलते हैं इसकी होमोपैथिक मेडिसिन की तरफ दोस्तो सबसे पहली और सबसे effective मेडिसिन है काली मियूर 6X काली मियूर 6X की पिक्चर आपको साइड में दिखी दई है दोस्तो यह बहरे पन के लिए खास तोर पर दी जाती है इसको लेने से किसी भी कारण से बंद कान खुल जाता है तो काली मियूर 6X चार गोली सुबह चार गोली दो पहर में चार गोली साम को चूसना चाहिए दोस्तो नमबर दूसरी मेडिसिन है Magnesia Carve 200 Magnesia Carve 200 की पिक्चर आपको साइड में दिखी दही है अगर जिनकी उमर साठ साल या उससे अधिक हो गई है और उनको एज के कारण सुनाई नहीं दे रहा है या कम सुनाई दे रहा है तो Magnesia Carve 200 2 बंज सुबह एक बार लेना है दो बुन साम को एक बार लेना है दोस्तो नमबर तिसरी मेडिसिन है इलेप्स 30 इलेप्स 30 की पिक्चर आपको साइड में दिखी रही है अगर आपके पूराने बहरे रोग होने के साथ ही कान से पीब यानि पस निकल रहा हो तो इलेप्स 30 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है तो इलेप्स 30 दो बुन दिन में तीन बार डायरेक्टिली टंग में लेना चाहिए दोस्तो नमबर चोथी मेडिसिन है मूलेन इयर डराप मूलेन इयर डराप की पिक्चर आपको साइड में दिखी रही है दोस्तो इसे पीना नहीं है कान में दो बुन डालना है कान में दो बुन दिन में दो बाट डालें दोस्तो यह सभी मेडिसीन तीन महीने तक लें आराम लगे तो इसे पांच से साथ महीने तक लें आपके बाहरेपन की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी दोस्तों आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा, बेल आइकन भी दबाईएगा, मैं इसी तर से होमोपैथिक मेडिसीन रिलेटेड, डिसीन रिलेटेड आप लोगों क लाइएगा दोस्तों वीडियो कैसा लगा,